Hello, good morning, my dear students. I am your English teacher Mohammad Zameer and welcome back to my YouTube channel after holiday. Hello बच्चों, आपकी छुट्टियों के बाद आपसे आपका जो है फिर से वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज से हम हमारा सेकंड टर्म का सिलेबस स्टार्ट करने जा रहे हैं। सेकंड टर्म के सिलेबस में यूनिट स्टडी टूर थ्री, तीसरा यूनिट यहाँ स्टार्ट हो रहा है। इस पर सबसे पहले है three point one time. Three point one time ये पेज नंबर फिफ्टी फोर पे है आपके माई इंग्लिश बुक सिक्स के टाइम नाम की एक पोएम है। चलिए हम पहले इसको एक बार पढ़ते हैं, फिर उसका ट्रांसलेशन देखेंगे। How many seconds in a minute? Sixty and no more in it. How many minutes in an hour? Sixty for sun and shower. How many hours in a day? Twenty-four for work and play. How many days in a week? Seven both to hear and speak. How many weeks in a month? Four as the swift moon runneth. How many months in a year? Twelve the almanac makes clear. How many years in an age? One hundred says the sage. How many ages in time? No one knows the rhyme. Christina Rossetti. इस पोएम के जो पोएट हैं वो कौन है? क्रिस्टीना रोसेटी हैं। तो यहाँ पर हमने पोएम पढ़ लिए हैं, अब हम जो है इसका ट्रांसलेशन देखते हैं। चलिए, how many seconds in a minute? एक मिनट में कितने सेकंड्स होते हैं? Sixty and no more in it. साठ सेकंड होते हैं, उससे ज़्यादा नहीं होते हैं। How many minutes in an hour? एक आवर में, एक घंटे में कितने मिनट्स होते हैं? Sixty for sun and shower. साठ होते हैं सन यानी कि धूप एंड शावर और बारिश के लिए कितने होते हैं? साठ मिनट्स होते हैं एक घंटे में। उसमें कभी बारिश भी होती है, कभी धूप भी निकलती है। How many hours in a day? Twenty four for work and play. एक डे में, एक दिन में कितने आवर्स होते हैं, कितने घंटे होते हैं? ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर घंटे होते हैं for work and play. Work के लिए, काम के लिए और खेलने के लिए भी।
How many days in a week? एक वीक में, एक हफ्ते में कितने दिन होते हैं? Seven both to hear and speak. सात होते हैं दोनों काम के लिए, सुनने के लिए और स्पीक करने के लिए, बोलने के लिए। How many weeks in a month? अब एक मंथ में, एक महीने में कितने वीक्स होते हैं? Four as the swift moon runneth. Four, चार वीक्स होते हैं। एज द स्विफ्ट, स्विफ्ट यानी कि तेज़ी से चलने वाला मून। रंथ, रंथ ये ओल्ड इंग्लिश का जो है लफ्ज़ है, रन्स के लिए, रन दौड़ता है उसके लिए ये ओल्ड इंग्लिश में वर्ड यूज़ होता था रंथ। तो जब तेज़ी से मून जो चांद है वो जाता है, दौड़ता है, उसके लिए कितने होते हैं? फोर, चार वीक्स, चार हफ्ते होते हैं। How many months in a year? एक ईयर में, एक साल में कितने मंथ्स होते हैं? Twelve the almanac makes clear. बारह होते हैं। ये एल्मनैक जो है वो क्लियर करता है। एल्मनैक किसे कहते हैं? एल्मनैक एक छोटी सी बुक होती है जिसमें चांद का और दिन निकलने का पूरा शेड्यूल उसमें दिया जाता है। हर दिन के हिसाब से आज की जो तारीख़ है इसमें सूरज कितने बजे निकलेगा, कितने बजे डूबेगा, गुरूब होगा, और चांद कब निकलेगा, चांद जो है चांद की क्या तारीख़ है, और अमावस कब होगी, पूर्णिमा कब होगी, ये सब उसमें दिया हुआ होता है। और ग्रहण कब होगा, ये सब उसमें दिया हुआ होता है। उसे कहते हैं एल्मनैक, उर्दू में से जंतरी कहते हैं। तो ये जंतरी क्या कहती करती है, उसे क्लियर कर रही है। How many years in an age? Age यानी कि एक दौर, एक पीढ़ी या एक सदी, एक ज़माना, हम्म, एक ज़माने में कितने जो है साल होते हैं। यहाँ पे एज के मानी यहाँ पे सदी लिए गए हैं। क्या लिए गए हैं? सदी। तो वन हंड्रेड सेज द सेज. यहाँ पे एक सदी में कितने साल होते हैं? सौ साल होते हैं। सेज द सेज. सेज कहते हैं अक्लमंद आदमी, दानिशमंद, साधु संत उसे कहेंगे सेज। तो उनका क्या कहना है कि एक सदी में कितने साल होते हैं? वन हंड्रेड, एक सौ। उसके बाद how many ages in time? अब पूरे वक्त में, पूरे दौर में पूरी जो दुनिया जब से शुरू हुई है, जब और अभी तक और आगे कब तक रहेगी, उसमें कितने एज एजेस रहेंगे, कितने दौर होंगे, कितने सदियां होंगी, ये आपको पता है क्या? नहीं, किसी को पता नहीं है। No one knows the rhyme, ये कोई नहीं जानता। तो ये क्रिस्टीना होरेसेटी की लिखी हुई बहुत ही प्यारी पोएम हमने आज पढ़े हैं। इसकी एक्सरसाइज जो क्वेश्चन आंसर है वो हम नेक्स्ट वीडियो में कल देखेंगे। Okay, thank you very much.